तो चलिए, आपने होली खेल लिया और होली का रंग अभी चेहरे से उतरा नहीं होगा, लेकिन अब थोड़ा राजनीतिक रंग में चलते हैं। राजनीतिक रंग ऐसा है कि लोकसभा चुनाव होने वाला है और पहले चरण में जिन सीटों पर चुनाव हो रहा है उन सीटों के उम्मीदवार उतारे जा रहे हैं। Jamui लोकसभा क्षेत्र का जो प्रत्याशी है अभी तक तय नहीं हो पाया था, क्योंकि ये सीट chirag paswan के पाले में थी, तो chirag paswan को तय करना था। चिराग ने सोचा कि एक बार होली खेलते हैं और होली खेलने के बाद तय करेंगे कि उम्मीदवार किसको बनाया जाएगा। chirag paswan अपने परिवार के साथ होली खेलते हैं और उसके बाद तय कर लेते हैं कि परिवार में से ही कौन होगा सदस्य Jamui से लड़ने वाला। chirag paswan पहले अपने परिवार को एकजुट करते हैं, सबके साथ होली खेलते हैं और उसके बाद अपने जीजा को कहते हैं कि जाइए आप Jamui लोकसभा क्षेत्र से तैयारी करिए। arun bharti जो हैं वो Jamui लोकसभा क्षेत्र से nda के पाले से लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के उम्मीदवार होंगे। arun bharti जो chirag paswan के अपने जीजा हैं। अब अपने भी हम क्यों कह रहे हैं, क्योंकि ramvilaspaswan की दो शादी हुई। पहली शादी से जो लोग हैं, जैसे कि जो उनकी बहन है जिनके पति हैं साधु पासवान, वो राजद से हैं, और दूसरे जो हैं वो भी सटे रहते हैं, लेकिन उन्हें टिकट नहीं दिया गया। अपनी बहन के पति को chirag paswan ने टिकट दिया है और arun bharti को Jamui लोकसभा क्षेत्र से उम्मीदवार बनाया है। यानी कि chirag paswan की राजनीतिक विरासत को अब उनके जीजा संभालेंगे और chirag paswan अपने पिता की राजनीतिक विरासत को संभालेंगे। जिस राजनीतिक विरासत को कल तक चाचा संभाल रहे थे, अब उसको बेटे जो हैं वो संभालेंगे, यानी कि chirag paswan संभालेंगे। chirag paswan लगातार जिस तरीके से माहौल बना रहे थे, माना जा रहा था कि Jamui लोकसभा में या फिर इस बार chirag paswan दूसरे पर भरोसा नहीं करेंगे, परिवार पर करेंगे, क्योंकि परिवार रहेगा तो टूटेगा नहीं। हर बार सांसद टूट जाता है, इस बार परिवार रहेगा, टूटेगा नहीं। परिवार के सदस्य को हम ये कहेंगे कि अरे भाई आपके मुश्किल वक्त में हमने आपका सहयोग किया, आप कैसे टूट सकते हैं। तो chirag paswan ने arun bharti को Jamui लोकसभा क्षेत्र से उम्मीदवार बनाया है। तो एक तरफ arun bharti तो दूसरी तरफ Archana Ravidas रहेंगी। जी हाँ, Archana Ravidas और दूसरी तरफ arun bharti, इन दोनों का टकराव होने वाला है Jamui लोकसभा क्षेत्र में। बाहरी भीतरी की लड़ाई होने वाली है। Archana Ravidas Jamui की रहने वाली हैं और arun bharti जो हैं वो बाहर से आए हैं, तो बाहरी भीतरी की लड़ाई यहां पर होगी। और एक बात और भी है Jamui को लेकर चल रहा है कि जो arun bharti हैं वो है, या फिर Archana Ravidas के बारे में ये कहा गया कि उनके पति यादव हैं और Archana Ravidas जो है वो दलित समाज से आती हैं। तो देखिए, दलित सीट को हथियाने के लिए यादव ने जो किस तरीके से प्लान गढ़ा है, तो वहीं दूसरी तरफ ये भी खबर है कि ramvilaspaswan जो है वो दलित थे और उनकी पत्नी वो स्वर्ण थी, तो उनकी पत्नी से उनकी बेटी हुई और उनकी बेटी भी तो अगर स्वर्ण ही मानी जाएगी ना, तो फिर उनकी शादी दलित से हुई। तो इस तरीके का माहौल जो है वो Jamui में बनाया जा रहा है और Jamui की लड़ाई बहुत दिलचस्प होने वाली है। एक तरफ chirag paswan के कामों को गिनवाएंगे उनके जीजा और दूसरी तरफ चिराग के बुराइयों को गिनवाएंगी Archana Ravidas. देखते हैं किसका पलड़ा जो है वो भारी रहता है, काम का पलड़ा या फिर ये कि भैया इन्होंने काम नहीं किया, यानी बुराई का पलड़ा। तो अब देखते हैं कैसे होता है। एक तरफ जीजा तो दूसरी तरफ है Archana Ravidas, जो कि मजबूत कैंडिडेट अभी तक मानी जा रही थी और अब चिराग के जीजा के आने से थोड़ा फाइट जो है वो और कमजोर हो गया है, क्योंकि chirag paswan के प्रति निगेटिव इमेज जो है वो Jamui में खूब बन रहा है और उन्हीं के परिवार की तरफ से अगर कोई जाएगा तो चिराग से जो भी लोग बदला लेना चाहते थे अब वो चिराग के जीजा से बदला लेंगे। बहरहाल देखिए आगे क्या होता है। इस खबर में इतना ही, बना हमारे साथ और देखते रहें The India Top.